हेलो गाईस केसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नहीं वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाईस की ओपो A58 फोन में आप लोग कोल रिकोडिंग को केसे निकाल सकते हो अगर आपके पास एक Oppo A58 phone है और इस phone में जो है आप लोगो को call recording को निकालना है गाईस या पर आप लोग call recording को देखना चाते हो चेक करना साथ हो और उसको सुनना चाते हो कैसे आप लोग जो call recording को check करोगे कि call recording आप लोगो को सुनना है तो कैसे आप लोग call recording को निकालोगे इसलिए गज फीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए गज फीडियो को start करते है call recording को निकालने के लिए आपको सबसे पहले जो यहाँ पर अपने फोन में file manager को open कर लेना है देख सकते ही रहा my files तो इस my files को हम click करके open कर लेंगे open करने के बाद यहाँ पर देख सकते गाईस एक audio का option होगा audio पर click करेंगे click करने के बाद गाईस यहाँ पर जो यह search वाला बटन है इस search बटन पर हम click करेंगे search बटन पर click करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को लिखना है गाईस call recording देख सकते spelling जो है मेरे phone में आप लोग देख लीजिए call recording लिखते ही आपके phone में अगर call record मुझूद होगा जैसी कि मेरे phone में एक भी call recording नहीं है अगर आपके phone में call recording है call recording हुआ है तो आप लोगों को यहाँ पर call recording देखने को मिलेगा लेकिन इसको आप लोगों को हमेशा audio में set करके रखना होगा क्योंकि call recording audio होता है तो audio में ही आप लोगों को call recording मिल जाएगा तो यहाँ पर से call recording के options आ जाएंगे call recording आ जाएंगे यहाँ पर से आप लोग देख सकते हो उसके बद phone के application को open कीजिए 3.पे click कीजिए तो settings का option आएगा settings पे click कर दीजिए call recording का option यहाँ पर होगा इसपे click करेंगे और यहाँ पर भी आप लोगों को जो है अगर call recording हुआ है आपके phone में तो यहाँ पर भी आप लोगों को call recording का option आ जाएगा इसपे click करके आप लोग record हुए calls को देख सकते हो तो ऐसे गड़के जो आप लोग अपने oppo a58 phone में